हेलो बच्चों, nav bharti परिवार में आपका स्वागत है। आज हम हिंदी व्याकरण में upsarg के बारे में जानेंगे। upsarg क्या होते हैं और upsarg किसे कहते हैं। तो सबसे पहले हम upsarg का मतलब देखते हैं कि जो शब्दांश मूल शब्द के पहले जुड़कर शब्द के अर्थ में परिवर्तन लाते हैं उन्हें upsarg कहते हैं। यानी कि जो मूल शब्द होता है उसके जो पहले जुड़ने के बाद में उसका जो अर्थ बदल जाता है, उसका परिवर्तन हो जाता है, उसे upsarg कहते हैं। जैसे प्र जमा हार, तो ये क्या बना? प्रहार। तो इस शब्द में हार शब्द का मतलब है माला या हारना होता है, लेकिन इसमें प्र upsarg जुड़ने के बाद नया शब्द प्रहार बन जाता है, जिसका अर्थ होता है आक्रमण। तो जो शब्दांश किसी शब्द के आरंभ में लगकर या जुड़कर उनके अर्थ में परिवर्तन ला देते हैं वे upsarg कहलाते हैं। और जैसे जीव, जीव का मतलब होता है प्राणी या आत्मा, और निर का मतलब होता है बिना या निषेध। तो यहाँ पे जो निर है वो है upsarg, तो इसे हम शब्द बनाते हैं निर जमा जीव, तो ये क्या बन गया? निर्जीव। तो इसके शब्द में, मूल शब्द में परिवर्तन आ गया upsarg जुड़ने से, तो इसका मतलब क्या बना? निर्जीव का मतलब हुआ प्राण रहित। इसी तरह से जैसे निर्बल, निर्दोष, निक, निर जमा बल, निर्बल, निर जमा दोष, निर्दोष। पेट भर, पेट भर का होगा पूरा यानी कि भरा हुआ, तो भर जमा पेट, तो ये हो गया भरपेट। तो भरपेट का मतलब हो गया पेट भरा हुआ। जैसे भरसक, भरपूर, तो भर जमा सक और भर जमा पूर। तो मूल शब्द के वे शब्द, मूल शब्द वे शब्द होते हैं जो भाषा में ज्यों के त्यों अपने मूल रूप में बिना तोड़े प्रयोग किए जाते हैं। जैसे हम सबसे पहले देखते हैं संस्कृत upsarg में, तो ये संस्कृत upsarg में ये वे शब्दांश होते हैं जो संस्कृत भाषा से हिंदी में ज्यों के त्यों प्रयोग में लाए जाते हैं, यानी कि इसमें कोई बदलाव नहीं होता है, ये ऐसे के ऐसे हिंदी में प्रयोग लाए जाते हैं। जैसे अनु, अति, उत, ये सब संस्कृत के upsarg हैं। अब इसे बनाकर देखते हैं, अनु जमा चर, अनुचर, अति जमा शय, अतिशय, उत जमा साहस, उत्साह। तो ये तीनों क्या हैं? संस्कृत के upsarg हैं जो कि हिंदी में ऐसे के ऐसे ही प्रयोग किए जाते हैं, इसमें कोई परिवर्तन नहीं होता है। अब हिंदी के upsarg क्या होते हैं? ये वे शब्दांश होते हैं जो मूल संस्कृत के होते हैं, परंतु हिंदी में रूप परिवर्तन के साथ प्रयोग किए जाते हैं, यानी कि हिंदी में इसका परिवर्तन होता है रूप का। जैसे ओ, बिन, अन। अब देखिए औ जमा गुण, तो ये क्या हो गया? अवगुण।
बिन जमा देखा, तो ये हो गया बिन देखा। अन जमा पढ़, अनपढ़। तो ये हिंदी के उपसर्ग है। तीसरा हम देखते हैं उर्दू उपसर्ग। ये वे शब्दांश होते हैं जो उर्दू फारसी भाषा से हिंदी में प्रयोग किए जाते हैं। यानी कि ये शब्दांश होते हैं जो उर्दू भाषा से, उर्दू भाषा के होते हैं जो हिंदी में प्रयोग किए जाते हैं। जैसे कम, खुश, बद, ये उर्दू के उपसर्ग हैं। कम जमा उम्र, कम उम्र, खुश जमा बू, खुशबू, बद जमा सूरत, बदसूरत। तो ये उर्दू के उपसर्ग हैं जो कि हिंदी में प्रयोग में लाए जाते हैं। चौथा हम देखते हैं संस्कृत के अव्यय उपसर्ग, उपसर्ग के रूप में देखते हैं। अब अव्यय तो हमने पिछले वीडियो में हमने अव्यय पाठ पढ़ा था, तो आप उसको देख सकते हैं। अब यहाँ संस्कृत अव्यय उपसर्ग के रूप में हम इसको देखेंगे। ये संस्कृत के अव्यय होते हैं जो हिंदी भाषा में उपसर्ग के रूप में प्रयोग किए जाते हैं। जो देखिए सत चिर पुनर्, तो सत जमा जन सज्जन, चिर जमा जीवी चिरजीवी, पुनर्जमा जन्म पुनर्जन्म। तो ये संस्कृत के अव्यय के उपसर्ग के रूप में इसका प्रयोग किया गया है। अब देखिए संस्कृत के उपसर्ग के हम प्रकार देखते हैं। हिंदी में तीन तरह के उपसर्ग होते हैं, तत्सम उपसर्ग, तद्भव उपसर्ग और विदेशी उपसर्ग। तो इनको हम देखते हैं एक एक करके। तत्सम उपसर्ग, जो उपसर्ग संस्कृत से हिंदी में लिए गए हैं उन्हें तत्सम उपसर्ग कहते हैं। जैसे अति, अधि, अनु आदि, ये तत्सम उपसर्ग कहलाते हैं। उदाहरण और देखते हैं इसके उपसर्ग अति, अधि, अनु, आ, दुर। अब इनके उदाहरण हम बनाकर देखते हैं। अति से अतिरिक्त, अत्याचार, अधि से अधिकार, अधिपति, अनु से अनुकूल, अनुकरण, आ से आजीवन, आयात, दुर से दुर्गति, दुर्दशा, दुर्लभ। ये सब तत्सम के उदाहरण हैं। संस्कृत के कुछ अव्यय जो उपसर्ग की भांति प्रयोग किए जाते हैं, जैसे अंतः, तो अंतःकरण, अंतःपुर, सत का सत्कर्म, सज्जन, अध से अधोगति, अधोभाग। अब दूसरा हम देखते हैं तद, तद्भव उपसर्ग। वे उपसर्ग जो संस्कृत के परिवर्तित रूप हैं उन्हें तद्भव उपसर्ग कहते हैं। इन्हें हिंदी उपसर्ग भी कहा जाता है, जो हमने अभी पढ़ चुके हैं, जैसे अ, कु, भर आदि। इसके उदाहरण हम बनाकर देखते हैं। अ से अनाथ, अबला, कु से कुसमय, कुचक्र, भर से भरसक, भरपेट। ये तद्भव के उदाहरण हैं।
तीसरा हम देखेंगे विदेशी उपसर्ग। इन्हें आगत उपसर्ग भी कहा जाता है। यह दूसरी भाषाओं से हिंदी में आए हैं, जैसे अरबी फारसी के उपसर्ग और अंग्रेजी के उपसर्ग। अब इनको हम एक एक करके देखते हैं। सबसे पहले हम अरबी फारसी के उपसर्ग देखते हैं। अरबी तथा फारसी के जो उपसर्ग उर्दू में प्रचलित हैं उनका हिंदी में भी प्रयोग होने लगा है, जैसे कम। कम क्या है? उपसर्ग है। तो उदाहरण इससे हम बनाकर देखते हैं। कम उम्र, कमजोर, बद से बदकिस्मत, बदनाम, ना से नापसंद, नालायक। ये अरबी फारसी के उपसर्ग हैं। ख, अंग्रेजी के उपसर्ग। अंग्रेजी भाषा के भी कुछ शब्द हिंदी में उपसर्ग के समान प्रयोग किए जाते हैं, जैसे उपसर्ग होते हैं डिप्टी, चीफ, हेड। अब इसको हिंदी के हम उदाहरण बनाकर देखते हैं। डिप्टी से deputy collector, deputy minister, chief से chief minister, chief secretary, head से हेडमास्टर, हेड कांस्टेबल। तो ये क्या है? ये अंग्रेजी के उपसर्ग हैं। तो बच्चों, हमने ये उपसर्ग का पाठ हमने पढ़ा और समझा। आपको अगले वीडियो में हम अगले चैप्टर के साथ में मिलेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।